नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं पल्लवी रविंद्र सिंह और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जो जयपुर से आ रही है। BJP का संकल्प पत्र थोड़ी ही देर में जारी हो किया जाएगा। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda जारी करेंगे और इस दौरान प्रदेश BJP के बड़े नेता मौजूद रहेंगे। संकल्प पत्र में किसान, युवा, महिलाओं पर विशेष फोकस रहने वाला है। और आइए अब आपको सुनवाते हैं कि cp joshi क्या कुछ कह रहे हैं।
कि आप राजस्थान की इस जन भावना का आज लोकार्पण करें।
संकल्प पत्र दो हज़ार तेईस यानी कि आपणो अग्रणी राजस्थान, ये नाम दिया गया है BJP की तरफ से संकल्प पत्र का। और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि BJP अपना संकल्प पत्र जारी कर रही है।
आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। शालीनता व संघर्ष की अद्भुत मिसाल, जो संगठन में अनुशासन के परिचायक हैं, विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री jp nadda जी से विनम्र निवेदन करती हूं कि आप हम सभी को संबोधित करें।
आज के इस भारतीय जनता पार्टी के संकल्प पत्र के लोकार्पण के अवसर पर मंच पर उपस्थित हमारे प्रदेश के अध्यक्ष श्री cp joshi जी, हमारी वरिष्ठ नेत्री जिन्होंने राजस्थान को दो बार नेतृत्व किया, श्रीमती vasundhara raje जी, प्रहलाद जोशी जी, हमारे प्रभारी अरुण सिंह जी, सरकार में भारत सरकार में मंत्री गजेंद्र सिंह जी, अर्जुन राम मेघवाल जी, सतीश पुनिया जी, अलका गुर्जर जी, सम्मानित मंच और मेरे मीडिया के सभी वरिष्ठ पत्रकार बंधु, आज नेशनल प्रेस डे है। सबसे पहले तो मैं अपने पत्रकार बंधुओं को आज प्रेस डे के अवसर पर उनको शुभकामनाएं भी देता हूं और उसके साथ साथ उनको आज के दिन के लिए बधाई भी देता हूं। आप हमारे चौथे स्तंभ के रूप में प्रजातंत्र की सेवा कर रहे हैं। मित्रों, ये संकल्प पत्र के बारे में कुछ भूमिका आपके सामने अभी अभी अर्जुन राम मेघवाल जी ने रखी और थोड़ी सी भूमिका हमारे प्रदेश के अध्यक्ष जी ने रखी। मैं यहां आपको एक बात जरूर बताना चाहता हूं कि अन्य पार्टियों के लिए Manifesto, vision document, संकल्प पत्र, ये महज एक औपचारिकता है, पर भारतीय जनता पार्टी के लिए यह विकास का रोड मैप है और इसलिए इस संकल्प पत्र मात्र कुछ पन्नों पर लिखा हुआ शब्द नहीं है, वह हमारे लिए जिसको कहा जाए वैसे वाक्य है जिसको हम पूरा करने के लिए कटिबद्ध हैं। और मैं कहने के लिए नहीं कह रहा हूं, हमारा इतिहास इस बात का साक्षी है कि जो हम लोगों ने कहा वो करके दिया, जो नहीं कहा था वो भी करके दिया है। इसलिए ये घोष वाक्य जो हमारा संकल्प पत्र का है, उस घोष वाक्य को हम पूरा करने का लिए समर्पित हैं। और इसीलिए आपने देखा होगा कि इस पर ड्यू डिलिजेंस हुई। अभी आपके सामने डिटेल में अर्जुन राम जी ने बताया कि कितने सजेशंस आए और कैसे ये कार्यक्रम हुआ है। दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा कि इस अवसर का उपयोग करते हुए what is the difference between B J P and Congress party, इसको भी मैं यहां स्पष्ट करना चाहता हूं। और जब मैं congress पार्टी की बात करता हूं तो मैं यहां यह भी कहना चाहूंगा कि congress पार्टी पांच बातों के लिए पांच साल में जानी गई। पहला, भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचार में नंबर एक। दूसरा, बहन बेटियों और माताओं का अपमान, नारी सम्मान के साथ खिलवाड़ और महिलाओं के क्राइम में नंबर वन। किसानों का तिरस्कार, डिटेल में मैं बाद में आऊंगा, लेकिन this is the only state जहां बिजली का दर सबसे महंगा और पेट्रोल और डीजल पर वैट सबसे ज्यादा। अगर मैं बात करूं युवाओं की, तो जितने पेपर लीक्स यहां हुए इसने रिकॉर्ड तोड़ा है। और जहां गरीब और पिछड़ों की बात है उनके साथ अत्याचार हुआ है। इसलिए पांच बातों के लिए जाना जाता है: भ्रष्टाचार, बहनों बेटियों का तिरस्कार, किसानों का तिरस्कार, युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ और गरीब लोगों के साथ अत्याचार। अगर मैं घोटालों की बात करूं, भ्रष्टाचार की बात करूं, तो इन्होंने वृद्धा पेंशन योजना में भी घोटाला करने से पीछे नहीं रहे और चार सौ पचास करोड़ रुपए का उसमें भी घोटाला कर दिया। मैं एक ही वाक्य में आपको बताना चाहता हूं, मुख्यमंत्री ashok gehlot के परिवार का ग्यारह हज़ार करोड़ रुपीस का कॉन्ट्रैक्ट्स रिसीव हुआ है फैमिली से। ये बताता है कि congress किस तरीके से परिवारवाद, वंशवाद, भ्रष्टाचार इनको बढ़ाती है और ashok gehlot उसका एक सैंपल है। जल जीवन स्कैम, जल जीवन जेब भरो स्कैम बन गया और लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का उसमें घोटाला हुआ। अगर मैं बहन बेटियों की बात करूं तो ten lakh ninety two thousand, nearly eleven lakh cases have been registered against women in last five years, पांच सालों में। एन सी आर बी के रिकॉर्ड में राजस्थान रेप में नंबर वन पर है और national crime bureau record bureau इस बात को पुष्टि करता है। उसी तरीके से लास्ट फ्यू मंथ्स में, यानी दो तीन महीने में एक सौ अठारह माइनर रेप केसेस हुए। और अगर किसानों की बात करें तो कर्ज माफी आपको मालूम है, उसमें वादा खिलाफी हुई। लगभग उन्नीस हजार चार सौ किसानों की भूमि को कुर्क किया गया है। फर्टिलाइजर स्कैम, उसमें ashok gehlot जी के ब्रदर ने, भाई ने सब्सिडाइज फर्टिलाइजर को एक्सपोर्ट किया। ये नए नए तरीके हैं, नए नए आयाम के भ्रष्टाचार हमको देखने को मिल रहे हैं। उसी तरीके से पेपर लीक्स में R E E T REET का पेपर लीक ये जग जाहिर है और लगभग हर साल तीन paper leak, average on an average तीन पेपर लीक राजस्थान ने पिछले पांच वर्षों में विटनेस किया है। गरीबों की बात करें तो दलितों पर, हमारे अनुसूचित जाति भाइयों पर और अनुसूचित जनजाति भाइयों पर आठ हजार केसेस रजिस्टर हुए हैं। और उसी तरीके से यहां पर असहिष्णुता, स्यूडो सेकुलरिज्म के नाम पर कुछ लोगों के पूज्य स्थान पर बुलडोजर चलाना और कुछ लोगों को सर तन से जुदा होने के लिए नारे और रैली करने के साथ साथ उसको बढ़ावा देना, यह भी हम लोगों ने राजस्थान की धरती पर देखा। जो राजस्थान शांतप्रिय राजस्थान जाना जाता था, जो राजस्थान सद्भाव के लिए जाना जाता था, आज वहां ऐसी आवाजें उठ रही हैं। मैं यहां पर आपको यह भी बताना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी ने कोशिश की राष्ट्रीय भारत की सरकार के द्वारा कि राजस्थान को जितना संभव हो सके उतना हम उसको मुख्य धारा में शामिल करें और इसलिए चाहे वो महिलाओं को सम्मान देने के लिए इज्जत घर का सवाल हो, यानी शौचालय बनाने का सवाल हो, चाहे उज्ज्वला योजना हो, चाहे नारी शक्ति वंदन विधेयक हो और चाहे उजाला योजना हो, ये सभी महिलाओं को ताकत।